नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg. हर कोई चाहता है सुबह उठे और सारा दिन मुस्कुराहट बरकरार रहे, लेकिन इसके लिए क्या कुछ करें कि परेशानी कम हो, खुशियाँ ज़्यादा मिले। जब आप सुबह सुबह उठते हैं तब आप क्या करते हैं, ये बहुत मायने रखता है, क्योंकि सुबह उठने के बाद जिस चीज़ पर आपकी नज़र पड़ती है, जो चीज़ें आपके साथ होती है, ये पूरे दिन पर असर डालता है। इसीलिए आप जब सुबह उठते हैं तो कोशिश करें कि आप शांत होकर बैठें, अपने हथेलियों को देखें और दोनों हथेलियों को देखने के बाद आपस में रगड़ कर फेस पर लगाएँ, जिससे कि भगवान का आशीर्वाद आपको मिलता रहे। दूसरी बात, आप ये चेक करें कि कौन से नाक की सांस चल रही है, दाहिने साइड या बाएँ साइड की, आप दबाकर चेक कर सकते हैं। जिस साइड के नाक से सांस तेज चल रही है उसी साइड का पैर पहले ज़मीन के नीचे रखें और फिर आप दिन की शुरुआत करें। सुबह सुबह उठकर किसी भी बात को लेकर गर्मा गर्म बहस हो जाना, झगड़े लड़ाई होना या फिर अपशब्द जैसी चीज़ें मूड ख़राब कर देता है और ये पूरे दिन पर असर डालता है। इसलिए कोशिश करें कि अगर कुछ ऐसा हो भी तो उसे इग्नोर कर दें, चाहे आप पुरुष हो या महिला हो, दोनों के लिए एक ही बात लागू होती है। अब हम आते हैं आपके मुख्य दरवाजे पर। अब वास्तु कहता है कि सुबह उठते ही अपने घर के मुख्य दरवाजे के दोनों तरफ यानी चौखट में गंगा जल डालें। अब गंगा जल तो हर किसी के घर में नहीं होता, तो प्लेन वाटर भी आप थोड़ा-थोड़ा, ज़्यादा नहीं, दो चार बूंद तांबे के पात्र में अगर आपके घर में है तो रखें और सुबह उठकर दो चार बूंद बिना नहाए ही, ये पहला काम आपको करना है दरवाज़ा खोलते ही। इसके बाद अगर आप चाहें तो घर के मुख्य दरवाजे पर एक नियम बना लें। घर का जो मुख्य दरवाज़ा है उसके बाहर जो आपका है जगह, लॉन है आपका, हो सकता है सीधे आपके गली में खुलता हो, रोड पे खुलता हो दरवाज़ा, तो आप सफाई तो करवाते होंगे, लेकिन एक नियम बना लें कि पहले वहाँ पर आप पानी डलवा दें, फिर झाड़ू लगवाएँ। किसी ने अगर कुछ किया होगा आपके घर पर तो वापस से वो उसी के पास चला जाएगा। ये बहुत सिंपल है, लेकिन नियमित रूप से करें तो बढ़िया रहेगा। देखिए, ये बहुत सिंपल उपाय है। इसके बाद आप अपने घर की सफाई करवाइए। अब बहुत बार क्या होता है, आप अपने घर की सफाई करवाते हैं तो जैसे पोछा वगैरह लगवाना, तो पहले झाड़ू लगवाना लगवाइए ज़रूर, क्योंकि घर के मुख्य दरवाजे पर बिना झाड़ू लगाए आपको पानी डाल देना है, फिर झाड़ू लगवाना है। लेकिन अंदर की जब सफाई कीजिए तो जो गुरुवार का दिन है इस दिन पोछा नहीं लगवाना चाहिए, लेकिन बहुत ज़रूरी हो तो पोछे के पानी में एक चुटकी हल्दी डालकर फिर पोछा लगवाएं तो अच्छा रहेगा, क्योंकि इससे क्या होता है आपको दोष नहीं लगता है। बाकी के दिनों में भी आप जब पोछा लगवाते हैं तो पोछे वाले पानी में फिटकरी या फिर नमक डालकर लगवाइए। एक तो ये आपके घर के जो वातावरण है उसको बेहतर करेगा, नेगेटिव ऊर्जाओं को सोखेगा। दूसरा, आपके घर में किसी तरह कोई कीटाणु जीवाणु है उससे भी रक्षा करेगा। वैसे आजकल तो लोग फेनाइन डाल के भी लगवाते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, आप उसको भी डालिए, लेकिन एक चुटकी नमक या थोड़ा सा फिटकरी का टुकड़ा, या आप फिटकरी को घुमाकर जल में आप उठाकर रख दें, एक नियम बना लें, तो इस तरह से सकारात्मक ऊर्जा बढ़ती है। अब चूंकि हम धन की बात करते हैं, आपके भाग्य की बात करते हैं, कैसे आपको आपके भाग्य का साथ मिले, तो यहाँ पर ये छोटा-छोटा उपाय बहुत मायने रखता है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। आपके घर के बहुत बार क्या होता है ना, घर के मुख्य दरवाजे पर आ, मंगल चिन्ह लोग नहीं लगाते, लेकिन ज़रूर लगाइए शुभ मंगल प्रतीक चिन्ह। अगर आपके घर में निगेटिविटी ज़्यादा हो, झगड़े लड़ाई हमेशा होता हो, तब आप शुभ मंगल चिन्ह जैसे कि ओम है, स्वस्तिक है, घर के बाहर मुख्य दरवाजे के चौखट के ऊपर या दोनों तरफ आप बना सकते हैं। और अगर ज़्यादा जीवन में परेशानी हो तो एक बर्तन में हल्दी का घोल कर रखें और इस हल्दी के घोल से रोज ओम का चिन्ह को रिपीट करें, रोज ओम या स्वस्तिक, रोज का रोज ये करें। आप देखिएगा धीरे धीरे घर में सकारात्मक ऊर्जाएं बढ़ने लगेंगी। तो ओम और स्वस्तिक का चिन्ह, स्वस्तिक तो गणेश जी का ही प्रतीक माना जाता है और ओम में तो पूरा ब्रह्मांड छिपा है। वैसे आप सुबह सुबह उठकर ओम की ध्वनि कर सकते हैं, तो ये ध्वनि आपके अंदर की एनर्जी लेवल को बढ़ाता है। तो आगे बढ़ते हैं। बहुत सारे लोग क्या करते हैं, अपने घर के मुख्य दरवाजे पर गणेश जी की तस्वीर लगा देते हैं बाहर की तरफ से, लेकिन अगर आपने ऐसा किया है तो आज ही हटा दें, या आपने मान लेते हैं टाइल्स वगैरह लगा दिया है, नहीं हटेगा, अब हटाने में टूट भी सकता है और ये टूटना बहुत बड़ा वास्तु दोष पैदा करता है। इसलिए आप क्या करेंगे, इसका दोष को मुक्ति करने के लिए, मुक्त होने के लिए अंदर की तरफ से ठीक वहीं पर एक और गणेश जी की तस्वीर लगा दें अंदर की तरफ से। देखिए होता क्या है ना, गणेश जी की पीठ में दरिद्रता का निवास होता है। अब आपने बाहर से तस्वीर लगाई तो पीठ हो गया आपके घर के अंदर, अब अंदर होगा तो यानी दरिद्रता आपके घर के अंदर है, तो उसको बाहर करने के लिए, बैलेंस करने के लिए आपको अंदर से भी गणेश जी की तस्वीर ऐसे लगाना चाहिए कि उनकी पीठ दोनों एक जगह आ जाए। अब सवाल उठता है कि गणेश जी की तस्वीर लगाएं कहाँ? अपने घर के मुख्य दरवाजे के अंदर, और अंदर लगाइए, ऊपर में आप लगा सकते हैं। जैसे आप घर से बाहर निकल रहे हैं, गणेश जी को प्रणाम करके निकले और गणेश जी के माथे पर तीन मोर पंख सजा दें। याद रखिए, तीन मोर पंख हर तरह की परेशानियों से, दुविधाओं से आपको मुक्ति मिलेगी। गणेश जी की कृपा से बरकत होती रहेगी और सही समय पर आप सही डिसीजन ले पाएंगे। कई बार क्या होता है, आपके घर में जब परेशानी बढ़ जाती है, आप सोचते हैं इतने नियम कर रहे हैं, कुछ हो नहीं रहा, क्या क्या बात है, तब आप एक छोटा सा प्रयोग करना शुरू कर दें। रोज नहाने के बाद एक लोटा में पानी ले लें, तांबा का लोटा हो तो और अच्छा, नहीं तो कोई भी लोटा में ले लें। अब इसमें एक चुटकी हल्दी डाल दें।
ये वाला जल आप नियमित रूप से भगवान सूर्य को भी डालें और थोड़ा सा पानी आप पूरे घर में हल्का हल्का छींटा डाल दें और बाकी बचा हुआ किसी पौधे में डाल दें। ये प्रयोग क्या करेगा ना, आपके घर के निगेटिव एनर्जी को सोख लेगा। एकदम से गुरु का आपके ऊपर आशीर्वाद बनना शुरू हो जाएगा। वैसे तो आप भी योगाभ्यास करते होंगे, एक्सरसाइज करते होंगे, मेडिटेशन करते होंगे, अच्छी बात है, लेकिन घर में सुकून आने के लिए कुछ खास चीज़ें भी की जाती हैं। अपने घर के मुख्य दरवाजे के दाहिने तरफ, याद रखिए, घर के मुख्य दरवाजे के अंदर दाहिने तरफ, जैसे ही आप घर पास से बाहर निकलेंगे तो दाहिने साइड, आप चाहें तो एक बर्तन में पानी रखें या चाहें तो गुलाब की दो चार पंखुड़ी डाल दें। और ये जैसे आज आपने डाला रखा, उसको उठाकर अगले दिन किसी पौधे में डाल दें, फिर से ये रखें। ये जो पानी आपने रखा है ना, ये सुरक्षा कवच है। आपके घर परिवार में किसी तरह की कोई परेशानी नहीं आएगी। और अगले दिन जैसे आपके घर में बड़े बुजुर्ग हैं, बच्चे हैं, स्कूल जाते हैं, आप चाहते हैं वो सुरक्षित घर आ जाएं। जब तक कि लोग घर नहीं आते हैं थोड़ी देर हो जाता है, आधा घंटा कोई लेट हो गया तो मन बेचैन हो जाता है। तो ये जो पानी आपने रखा ना सुबह सुबह उठकर अपने घर के मुख्य दरवाजे के दाहिने साइड, ये आपके घर के जो लोग आपके घर से बाहर निकले हैं वो वापस ज़रूर आएंगे। ये पानी उनको खींच लाएगा, इसमें इतनी शक्ति है। तो ये पानी को आपको संभाल वहीं पे रहना है और अगले दिन पानी को डालें, मतलब नियमित रूप से आपको चेंज करते रहना है। घर की साफ़ सफाई हमेशा ही करते रहें। हर शनिवार के दिन एक नियम बना लें कि आपके घर में जो मकड़ी के जाले वगैरह हैं उसको साफ़ करें, हर जगह सफाई करें। तो इससे क्या होता है ना, एकदम से पॉजिटिव एनर्जी बनी रहती है, घर में किसी तरह की कोई परेशानी नहीं आती और आप खुशियों से भर जाते हैं। फिलहाल विदा लेंगे, धन्यवाद।